हलो दोस्तो स्वागत है आपका धनुस कीचन एंड गाडनिंग में आज हम बात करने वाले हैं तुलसी के पौधे के बारे में उसे क्वीलों से कैसे बचाएं और उसे घना कैसे बनाएं और तुलसी के पौधे जो अकसर मर जाते हैं कुछी महिनों में या कुछी दिनों में उ तो उसको कैसे बचाएं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए ते वीडियो को लाइक कर लें, सबसे पहली बात तुलसी के पौधे का हमें अच्छा चैन करना होगा, अब जो भी तुलसी बजार से खरिकते हैं या कहीं से लाते हैं, एकिनी के घर से ल बहुत ही अच्छा और वो शी घना है, यह देख रहे हैं आप, इस तुलसी का मुझे पौधे नाम तो नहीं पता है, लेकिन यह वह एक होती है कि लाल तुलसी वह नहीं है, यह लाइट ग्रीन है, पूरी बिलू वाली आती है, वह लाल वाली तुलसी नहीं है, तो मैंने य किसी को लगाया है, और इसे करीब दो मैने हो गया है, और यह अभी तक बहुत अच्छी है, इसका प्रोग्रेस भी बहुत अच्छा है, यह बढ़ रही है, और किसी तरह के कोई कीड़े का भी कोई टेंसन नहीं है अभी तक, हमने अभी तक इसमें कुछ नहीं किया है, कोई की ट्विड्य के इस्प्रे नहीं मारा है अभी तक बहुत अच्छी ही इसके ग्रोथ भी अच्छी हो रही है सबसे पहला प्वाइंट लोग अकसर क्या करते हैं तुल्सी के पौधों में बहुत ज्यादा पानी देते हैं वह समझते है कि तुल्सी का यह पौधा है इसमें पा तो इसमें 2-3 जन देते हैं इस लोटेस से थोड़ा सड़ा करके और अगर एकसेस होता है तो फिर पॉध्य में ना देकर इसे नीचे शूरज देवता को डाला जाता है दिखाते हुए इस तरह होता है, एक्सेस पाने ना देने से क्या होता है, पौदय की जड़े गलने लगती है, हलंकि आप देख रहे हैं, इसमें से पाने निकलने कोई सोर्स तो वैसा है नहीं, यह इसी में जाती है, इसी में सुख जाती है, एक्सेस होता है, तो कभी कि भी होता है, यहां से निकलने लगता है और इसमें मिट्टी पूरी भरी हुई है जो ऊपर दीक रही है इसके बाद अच्छे से इसके देखभाल करें आप चाहें तो इसके कटिंग भी कर सकते हैं लेकिन अभी तक मैंने किया नहीं है इसके कारण है कि इसे और थोड़ा बड़ा होने देना चाहता हूँ मैं थोड़ी बड़ी हो जाएगी उसके बाद मैं इसके कटिंग करूंगा और इसे वाइट वाले जो चिपक जाती है वह और खिड़े से बचाने के लिए आप इसे पानी से स्प्रे करें अगर आपके पौ आपके लिए उसके बाद स्प्रे करें तो खिड़े चले जाएंगे और दो से तीन बार स्प्रे करने पर वह चले जाएंगे दोबारा नहीं आएंगे और इसे उसी बनाने के लिए इसे निचे से कटिंग करना पड़ता है जैसे कि यह अगला वाला भाग आप देख यह यहां तो बहुत ज़्यादा डाली निकली है तो आपको ऐसा करना होगा जैसे तर आपको तुलसी का पौधा घणा रहेगा बाकि दो आज के वीडियो में इतना ही जितनी मुझी जानकारी थी तुलसी के बारे में अभी तक मैंने आपको बताया और ऐसे ही हमारे यहां पौधा यह बढ़ रहा है आप भी यह कर सकते हैं अपने तुलसी के बादों के साथ वीडियो देखने के लिए धानेवद चैनलन पर नए है तो सब्सक्राइब करें फ्लीज